विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर इनमें से कौन सा है? आपको जवाब देना है, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? चलिए यहाँ पर देखिए कमेंट करना है। हाँ क्वेश्चन नंबर देखिए पहले नंबर का जवाब आ गया है, है ना। यहाँ पर कह रहे हैं परम, परम नहीं है, आईबीएम तीन सत्तर है, याद रखिएगा। विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर की जब बात होगी आईबीएम तीन सत्तर आपका है, विकल्प नंबर जाएगा डी नंबर के साथ। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए बताना प्रमुख आभूषण बाजार उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, प्रमुख आभूषण जो बाजार है उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? तो यहाँ पर आपका जवाब होगा क्वेश्चन नंबर सेकंड का मेरठ, है ना, मेरठ यहाँ पे राइट आंसर आपका है। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए पूछा गया निम्नलिखित में से किसने 1878 के वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को निरस्त किया था? बताइए किसके शासनकाल में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को निरस्त किया गया था 1878 का? और यहाँ पर देखिए जवाब हमारे बीच आ गया है। चलिए यहाँ पर देखिए सभी लोग कमेंट करिए, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? नियमित जनगणना किसके शासनकाल में चालू हुई थी? इतना हमने आपको हिंट दे दिया है, उन्हीं के टाइम पे लॉर्ड रिपन, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। अगला प्रश्न बताइए, इनमें से किस देश की तटरेखा सबसे अधिक है? यहां पर देखिए आपको बताना है इनमें से किस देश की तटरेखा सबसे अधिक है। यहां पर कमेंट करिए, राइट आंसर आपका यहां पर क्या होगा? चार नंबर कह रहे हैं सी नंबर होगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया, कनाडा यहाँ पर क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। अगला प्रश्न बताइए, ग्रीन हाउस गैस की प्रमुख गैस इनमें से कौन सी है? ग्रीन हाउस गैस की अगर हम बात करेंगे इनमें से प्रमुख गैस कौन सी है? ऑप्शन आपके दिए गए हैं कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, जलवाष्प, नाइट्रस ऑक्साइड। बताइए यहाँ पर कमेंट क्या होगा? कह रहे हैं सीओ टू होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, सीओ टू आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। चलिए अगला प्रश्न बताइए, आर्थिक विकास का प्राचल निम्नलिखित में से कौन सा है? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? पहला विकल्प लिखा हुआ है प्रति व्यक्ति मौद्रिक आय, राष्ट्रीय आय, प्रति व्यक्ति ग्रामीण आय, जनसंख्या। तो यहाँ पर जो आपका जवाब होगा विकल्प नंबर यहाँ पे आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा, प्रति व्यक्ति मौद्रिक आय। क्वेश्चन नंबर छह नंबर का आपका ए नंबर होगा। अगला प्रश्न बताइए, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के कार्यान्वयन के लिए राज्यों की रैंकिंग में शीर्ष राज्य कौन सा है? यहाँ पर देखिए आपको बताना है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के कार्यान्वयन के लिए राज्यों की रैंकिंग में शीर्ष राज्य कौन सा है? तो यहाँ पर शीर्ष राज्य की बात करेंगे तो आपका उड़ीसा है, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा काशी यात्रा योजना की शुरुआत की गई है? चलिए यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा?
पूछा गया है आपसे, हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा काशी यात्रा योजना की शुरुआत की गई है? हाँ, यहाँ पर देखिए बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, कह रहे हैं कर्नाटक सरकार ने, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी नंबर होगा, बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न बताइए, हाल ही में चर्चा में रही पुस्तक द माउंटेन इज कॉलिंग ने अंतर्राष्ट्रीय पैनोरमा गोल्डन अवार्ड जीता है, ये किसकी पुस्तक है? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? हाँ, क्वेश्चन नंबर देखिए नौ नंबर का जवाब आ गया है, कह रहे हैं के वी रघुपति, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए नंबर, जिनका भी जवाब आ रहा है बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न बताइए, गांधार कला किन दो कलाओं का संयोजन है? जो गांधार कला है किन दो कलाओं का संयोजन है? तो आपका यहाँ पर जवाब क्या होगा, कमेंट करिए दस नंबर का। और दस नंबर कह रहे हैं बी नंबर होगा, हिंदू और हिंद, है ना, हिंद यूनानी है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा, बी नंबर, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से किस समझौते का लक्ष्य हिंदू मुस्लिम मतभेदों को सुलझाना था? चलिए यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना, राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा। ग्यारह नंबर का देखिए जवाब हमारे बीच आ गया है, लखनऊ समझौता, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। अगला प्रश्न बताइए, इनमें से कौन सा विषय संघ सूची में शामिल है? चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, बंदरगाह, भूमि, कृषि और शराब। तो यहाँ पर देखिए अगर संघ सूची की बात हो रही है जहाँ पर केवल केंद्र कानून बना सकती है, तो ये आपका बंदरगाह है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। वर्ष 1975 में आपात स्थिति के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? चलिए यहाँ पर देखिए कमेंट करना है। अठा उन्नीस सौ पचहत्तर में आपात स्थिति के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? हाँ बिल्कुल सही है। देखिए 21 महीने के लिए आपका राष्ट्रीय भारत आए आपातकाल लगाया गया था, फखरुद्दीन अली अहमद बताया जा रहा है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा, बी नंबर होगा, बिल्कुल सही जवाब है। जिनका भी बी नंबर आ रहा है बिल्कुल सही जवाब है। ए नहीं होगा, यहाँ पर बी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखिए बताना है भारत में निम्नलिखित में से किस एक को छोड़कर बाकी सभी सरकारी राजस्व के स्रोत हैं। मतलब यहाँ पर आपको बताना किसी एक को छोड़कर बाकी सभी के सभी सभी क्या है, सरकारी राजस्व के स्रोत हैं। कृषि आयकर, एंटी डंपिंग ड्यूटी लिखा हुआ है, दस्तूरी कर लिखा हुआ है, टोल कर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर जो आपका एंटी डंपिंग ड्यूटी है ना, यही नहीं है, बाकी सब है। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए पूछा गया, बहुत बार हमने एग्जाम में कराया, महानदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? महानदी के तट पर कौन सा स्थित है बताइए। महानदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है कटक, है ना, बिल्कुल सही है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। कठोर कोयले का सबसे अधिक गुणवत्ता वाला कौन सा कोयला है? देखिए ये भी प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। जब भी हम कोयले की बात करेंगे और अधिक गुणवत्ता वाले कोयले की बात करेंगे तो आपका एंथ्रेसाइट है, याद रखिए, कई बार एग्जाम में पूछा गया। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए बताना बल आघूर्ण की दिशा क्या है? बल आघूर्ण की दिशा क्या है, कमेंट करिए। हाँ बिल्कुल सही है, यहाँ पर आपका होगा ए, आपका लागू बल की दिशा के लंबवत, लागू बल की दिशा के लंबवत, ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल सही आंसर आपका होगा। अगला प्रश्न बताइए, देखिए कांस्य यानी कांसा का जो मिश्र धातु है किससे मिलकर बना होता है, है ना, कांसा किससे मिलकर बना होता है बताइए। अठारह नंबर का यहाँ पर जवाब आ गया, कह रहे हैं तांबा और टिन, बिल्कुल सही है। देखो तांबा और जस्ता इससे मिलकर पीतल बनता है, है ना। तांबा जिंक को जस्ता कहते हैं हिंदी में, तो तांबा और जब जस्ता की बात होती है तो पीतल होता है, सही कह रहे हैं ना। तांबा और जब जस्ता मिलकर बनता है, जिंक यानी जस्ता होता है तो पीतल बनता है, इसलिए बी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, है ना। मानव शरीर में, हाँ पिताजी से ट्रिक याद रख सकते हैं, है ना, ऐसे याद रख सकते हैं पिताजी। ये तांबा हो गया, जस्ता हो गया, पीतल हो गया। मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है यहाँ पर बताइए। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यहाँ पर लीवर होगा। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। त्वचा की सबसे बाहरी परत क्या होती है, पूछा गया ये भी प्रश्न एग्जाम में। त्वचा की जो बाहरी परत होती है वो क्या होती है, एपिडर्मिस होती है, पहला ही विकल्प है एपिडर्मिस ही होता है। अगला प्रश्न बताइए, सूचना प्रौद्योगिकी में एसोसिएटिव मेमोरी को क्या कहते हैं? इक्कीस नंबर में देखिए आपको जवाब देना है। सूचना प्रौद्योगिकी में एसोसिएटिव मेमोरी क्या कहते हैं, तो याद रखिएगा उसे कंटेंट एड्रेसेबल मेमोरी कहते हैं। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी नंबर राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा। अगला प्रश्न है, ओजोन की जो परत है वायुमंडल की किस परत में होती है? ओजोन की परत वायुमंडल की किस परत में होती है? ये होती है समताप मंडल में। समताप मंडल यहाँ पर कौन सा है? इस समताप मंडल क्या होता है? स्ट्रेटोस्फीयर होता है ना। ऑप्शन नंबर सी होगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। अगला प्रश्न बताइए, नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है?
हाँ, 12 जुलाई 2022 को उत्तराखंड है ना, बिल्कुल सही बात है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? उत्तराखंड होगा। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून, उत्तर प्रदेश नहीं उत्तराखंड है आपका, उत्तराखंड है आपका उत्तराखंड। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य सरकार के द्वारा स्वनिर्भर नारी योजना की शुरुआत की गई है? किस राज्य सरकार के द्वारा स्वनिर्भर नारी योजना की शुरुआत की गई है? हाँ, यहाँ पर देखिए जवाब आ गया है। इस योजना का उद्देश्य यही है कि राज्य की आर्थिक रूप से वंचित महिलाओं को सशक्त बनाना है और ये शुरू की गई है आपका, हाँ बिल्कुल देखिए यहाँ पर राइट आंसर है आपका असम, बिल्कुल सही है असम। अगला प्रश्न बताइए, प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो निम्नलिखित में से किस एक को छोड़कर बाकी सबके समकालीन थे? बताइए किसको छोड़कर? तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी ये सब है, इल्तुतमिश नहीं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी होगा। 25 नंबर का जिनका भी जवाब सी आ रहा है ना, बिल्कुल सही आंसर आपका होगा। अगला प्रश्न बताइए, शांति निकेतन का निर्माण किसने किया था? शांति निकेतन का निर्माण किसने किया था? चलिए यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। अगला प्रश्न बताइए, दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी में भारत आने वाला यात्री अल बरूनी किस देश से था? दसवीं और ग्यारहवीं, है ना, ये किस किस देश से था? याद रखिएगा उज्बेकिस्तान। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। अगला प्रश्न है, वर्ष सोलह में पुरंदर की संधि का प्रत्यक्ष उद्देश्य क्या था? आपको बताना है यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। देखिए जब पुरंदर की संधि का प्रत्यक्ष उद्देश्य क्या था, आंसर आपका है शिवाजी और बीजापुर के सुल्तान के बीच विवाद के बीज बोना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? बी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 222 एक न्यायाधीश का एक उच्च न्यायालय से दूसरे में स्थानांतरण किससे संबंधित है? चलिए यहाँ पर देखिए 29 नंबर का कमेंट करना है, यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? हाँ यहाँ पर केंद्र सरकार, बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला प्रश्न बताइए, लोकसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के प्रतिनिधियों के लिए आरक्षित हैं? कितनी सीटें आरक्षित हैं बताइए।
तीस नंबर का यहाँ पर कह रहे हैं एक सौ इकतीस, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। पृथ्वी के केंद्र से चंद्रमा के केंद्र तक की दूरी को क्या कहा जाता है? पृथ्वी के केंद्र से चंद्रमा के केंद्र तक की दूरी को चंद्रमा की कक्षीय त्रिज्या कहा जाता है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी नंबर सही होगा। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से किस राज्य में मैंग्रोव वन का सबसे अधिक क्षेत्र है? किस राज्य में मैंग्रोव वन का सबसे अधिक क्षेत्र है? चलिए यहाँ पर देखिए जवाब आ गया है, है ना। बत्तीस नंबर का कमेंट करिए, यहाँ पर क्या होगा? बत्तीस कह रहे हैं पश्चिम बंगाल, बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी होगा। अगला प्रश्न बताइए, भौतिक मात्रा प्रेक, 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 प्रेरकत्व की इकाई क्या है? बताइए, प्रेरकत्व की इकाई बताइए। प्रेरक पढ़े ना, प्रेरक, प्रेरकत्व की इकाई क्या है बताइए। तैतीस नंबर का जवाब कह रहे हैं हेनरी होता है, बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न बताइए, वर्षा मापने के यंत्र को क्या कहा जाता है? वर्षा जब होती है, बारिश होती है, उसके जो इंस्ट्रूमेंट होता है, मेजरमेंट होता है, जो मेजर किया जाता है इंस्ट्रूमेंट, उसका नाम क्या है, उसे क्या कहते हैं? हाँ, यहाँ पर देखिए जवाब बिल्कुल सही दिया गया, कह रहे हैं हाइटोमीटर, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष क्या है? देखिए भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई का अगर हम लेखा वर्ष की बात करेंगे तो बताइए यहाँ पे आंसर क्या होगा? फर्स्ट अप्रैल, इकतीस मार्च, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला प्रश्न बताइए। हाँ हाँ बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, हाल ही में चर्चा में रही बीबी माई स्टोरी पुस्तक के लेखक कौन है? बीबी माई स्टोरी पुस्तक के लेखक कौन है? <clears throat> काफी लोगों के अलग अलग आंसर आ रहे हैं। यहाँ पर आपका है आंसर ऑप्शन नंबर बी है, बेंजामिन नेतन्याहू करके, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी नंबर आपका राइट आंसर आपका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नहीं नहीं बाइडेन नहीं, आपका बी नंबर है। अगला प्रश्न बताइए, महिला आईपीएल का पहला संस्करण कब आयोजित किया जाएगा? महिला आईपीएल का पहला संस्करण कब आयोजित किया जाएगा बताइए। मार्च 2023, ऑप्शन नंबर बी होगा।
मार्च में, मार्च। चलिए आगे बढ़ते हैं। मार्च इसी महीने जो चल रहा है आपका। लौ स्तंभ कहाँ स्थित है बताइए, अड़तीस नंबर बताइए। लौ स्तंभ कहाँ पर स्थित है? कुतुब मीनार भवन समूह, है ना, ऑप्शन नंबर पहला ही सही है। अगला प्रश्न बताइए, कौन सी गुफाएँ बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म और जैन धर्म के धार्मिक कला की सांस्कृतिक मिश्रण है? बताइए कौन सी यहाँ पर है? तो यहाँ पर एलोरा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी होगा। हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया। अगला प्रश्न बताइए, हवा महल किसने बनवाया था? हवा महल किसने बनवाया था? अब हवा महल तो आप देखे ही होंगे, जयपुर में जाके घूम सकते हैं, हवा महल देख सकते हैं, राजस्थान में है। महाराजा राजा आपके सवाई प्रताप सिंह ने बनवाया था, ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। अगला प्रश्न बताइए, हाल ही में, हाल ही में किस नेता के लंदन स्थित घर को ब्लू प्लाक सम्मान मिला है? ब्लू प्लाक सम्मान मिला है लंदन स्थित घर को, तो यहाँ पे आंसर आपका होगा दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न बताइए, भारत में बजट व्यवस्था का जो आरंभ है किस वायसराय के काल में हुआ था? जो बजट व्यवस्था का प्रारंभ है किस वायसराय के काल में हुआ था? बयालीस का आंसर बताइए क्या होगा? हाँ बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब दिया गया, लॉर्ड कैनिंग बताया जा रहा है ना, बिल्कुल सही है, बिल्कुल राइट आंसर है। अगला प्रश्न बताइए, भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची किससे संबंधित है? सातवीं अनुसूची बताइए किससे संबंधित है? हाँ यहाँ पर कह रहे हैं संघ और राज्यों के बीच शक्ति का वितरण, तैतालीस नंबर का बी नंबर बताया जा रहा है, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला प्रश्न बताइए, भारतीय संविधान का अनुच्छेद, अब देखिए इकतालीस हमने पढ़ लिया तो आपके दिमाग में आ गया होगा, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत आयरलैंड देश से लिए गए हैं। अनुच्छेद की बात करेंगे तो आपका छत्तीस से इक्यावन है। अगर हम भाग की बात करेंगे, भाग नंबर कौन सा है? भाग नंबर चार है आपका, ठीक है ना। अब आपको लगे गया होगा किसकी बात हो रही है, बस हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसे प्रश्न एग्जाम में आएंगे तो आप आसानी से कर सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय शैल नहीं है, यहाँ पर बताइए। आग्नेय शैल इनमें से कौन सा नहीं है? डोलोमाइट, ग्रेनाइट, बेसाल्ट और गैब्रो ऑप्शन दिए गए हैं और आपको बताना है इनमें आग्नेय शैल कौन सा नहीं है, तो यहाँ पर डोलोमाइट नहीं होगा, बाकी ग्रेनाइट, गैब्रो और बेसाल्ट ये आपके आग्नेय शैल होते हैं। हाँ बिल्कुल सही बात है। अगला प्रश्न बताइए, महानदी के तट पर स्थित कौन सा शहर है? अभी इस टाइप के क्वेश्चन करवाया था, है ना, महानदी वाला आ गया, कटक आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न बताइए, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में पुरुष महिला का अनुपात क्या है? है ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना है। 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा 912 1000 में। अगला प्रश्न है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में साक्षरता दर 2001 में 2011 तक, यानी 1 से लेकर 11 तक में कितनी वृद्धि हुई, कितना परसेंट वृद्धि हुई? तो ये डाटा याद रखिएगा, 11.45%, साढ़े ग्यारह परसेंट लगभग मान सकते हैं, है ना। 11.45% आपका ऑप्शन नंबर ए नंबर यहाँ पे बिल्कुल सही है। 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग बताना निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले की जनसंख्या सबसे अधिक थी, है ना, किस जिले की सबसे अधिक थी? तो यहाँ पे आंसर आपका हो जाएगा प्रयागराज।
हाँ, जिनका भी प्रयागराज आ रहा है ना, बिल्कुल सही है। एक और प्रश्न देखिए, जनगणना सही है। लिखा हुआ है भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश से निम्नलिखित में से कौन शहर मिलियन शहर नहीं है? देखिए अगर हम मिलियन शहर की बात करेंगे है ना, तो यहाँ पर आपका आगरा भी है, प्रयागराज भी है, मेरठ भी है, मुरादाबाद नहीं होगा, है ना। यहाँ पर 50 नंबर के यहाँ पे डी नंबर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। सबसे बड़ा नमक का जो मरुस्थल है आपका कौन सा है? तो याद रखिएगा आपका यहाँ पर विकल्प आपका पहला ऑप्शन सही होगा, सालार डी अयुयूनी। ऑप्शन नंबर यहाँ पे पहला विकल्प आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर आपका यहाँ पर होगा। नेक्स्ट प्रश्न बताइए, उगादी उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? यहां पर देखिए आपको जवाब देना है, उगादी जो आपका उत्सव है ये भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? चलिए यहां पर देखिए कमेंट करिए। सेकेंड नंबर का यहाँ पर जवाब आ गया है, आंध्र प्रदेश में मनाया जाता है, बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। नेक्स्ट प्रश्न बताइए, मुस्लिम मुस्लिम लीग के 1943 के कराची अधिवेशन में कौन सा नारा दिया गया था? देखिए मुस्लिम लीग का जो 1943 का आपका कराची अधिवेशन हुआ था उसमें कौन सा नारा दिया गया था? तो उसमें आपका आंसर होगा बांटो और छोड़ो, बांटो और छोड़ो, यही आपका नारा दिया गया था। विकल्प आपका सी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। नेक्स्ट प्रश्न बताइए। चलिए यहाँ पर बताइए, राज्यसभा का कोरम पूरा करने के लिए कितने सदस्यों की आवश्यकता होती है? चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए चार नंबर का आपको जवाब देना है। राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? राज्यसभा का कोरम पूरा करने के लिए कितने सदस्यों की आवश्यकता होती है? और यहाँ पर देखिए जवाब हमारे बीच आ गया है, है ना। यहाँ पर देखिए जवाब आ गया है, काफी लोगों के जवाब पचास आ रहे हैं, है ना। पचास नहीं होगा, पचास वाले ध्यान दीजिए। देखिए टोटल आपके नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने हैं, ढाई सौ, इसका वन अपान टेन है ना, वन बाई टेन होता है। साल में कर लीजिए, आंसर आएगा पच्चीस। तो कई बार क्या होता है, एक बटा दस तो ऑप्शन में दिया होगा तो कर देंगे, अगर वो नहीं दिया है तो आपको ढाई सौ का एक बटा दस निकालेंगे तो आपको पच्चीस आंसर आपको लगा के आना होगा। ये पूछा हुआ प्रश्न है एग्जाम का अभी हाल ही में। जीवन के अधिकार को भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में शामिल किया गया है? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है। तो जीवन के अधिकार की जब हम बात करेंगे तो भारत का कौन संविधान, कौन सा अनुच्छेद है? आर्टिकल नंबर 21। आर्टिकल नंबर 21 यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर आपका होगा। हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। देखिए हाँ, संवैधानिक उपचारों का आर्टिकल नंबर 32 है, है ना। आर्टिकल नंबर 21 बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न बताइए, भारत की सरकार के अर्ध संघीय रूप का जो प्रावधान है ये कहाँ से लिया गया था? भारत की, भारत सरकार के जो अर्ध संघीय रूप है, भारत सरकार का जो ये अर्ध संघीय रूप है, प्रावधान ये कहाँ से लिया गया था? ये लिया गया आपका कनाडा से लिया गया है अर्ध संघीय रूप। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए नंबर सही आंसर आपका होगा।
1921 में एडियन, एडविन लुटियंस ने इनमें से किसका निर्माण करवाया था? 1921 में एडविन लुटियंस ने किसका निर्माण करवाया था? ऑप्शन दिए गए Gateway of India, Victoria Memorial, India Gate या गोलकुंडा फोर्ट। हाँ, यहाँ पर देखिए जवाब हमारे बीच आ गया है। 1921 में एडविन लुटियंस ने करवाया था इंडिया गेट का निर्माण। इंडिया गेट और राष्ट्रपति जो भवन का डिजाइन है वो आपका लुटियंस ने ही किया था, बनाया था। बिल्कुल सही आंसर दिया गया है। चलिए अगला प्रश्न बताइए। असहयोग आंदोलन के दौरान चौरी चौरा की घटना उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुई? देखिए चौरी चौरा घटना वाला आपने प्रश्न बहुत अच्छे से पढ़ा होगा और उम्मीद है यहाँ पर जवाब बिल्कुल सभी लोग सही देंगे, है ना। बिल्कुल सही है, गोरखपुर आपका होगा। भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? चलिए राष्ट्रपति के बारे में आपको बताना है। पहले तो आपके थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, है ना, सबसे लंबा कार्यकाल इनका 1950 से उन्नीस सौ बासठ तक रहा है। इसके बाद दूसरे नंबर पे डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे आपके, तीसरे नंबर पे डॉक्टर जाकिर हुसैन और चौथे नंबर में आपके थे वीवी गिरी यानी वारागिरी वेंकट गिरी। ऑप्शन जाएगा सी के साथ। नौ नंबर का देख ले रहे हैं किसका जवाब आया है, सी। हाँ बिल्कुल सही है। इनका जो कार्यकाल की बात करेंगे उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर, है ना, उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर के बीच कार्यकाल था। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, भारत सरकार ने राष्ट्रीय किसान नीति को मंजूरी कब प्रदान किया था? बताइए। देखिए यहाँ पर पूछा गया राष्ट्रीय किसान नीति, जो पहली ये आपकी किसान जो नीति थी राष्ट्रीय वो उन्नीस सौ बानवे में, पहली आपकी थी उन्नीस सौ बानवे में, ये भी आपको याद रखना है, पहली थी आपकी। दूसरी की बात करेंगे, दूसरी आपकी 2000 में, ये तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। इसका मतलब ये जो तीसरी वाली है ना, तीसरी वाली 2007 में, ये तीसरी है। हालाँकि प्रश्न में ये नहीं लिखा है कि कौन सी राष्ट्रीय किसान नीति है, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखने पे तो यही मालूम चल रहा है ना, इन्होंने तीसरी पूछा है। जब तीसरी पूछेगा तो आपको ये लगाना है, हालाँकि पहली उन्नीस सौ बानवे में और दूसरी 2000 में, तीसरी 2007 में। ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर सही है। अगला प्रश्न बताइए, राजा राम मोहन राय के विचारों के प्रचार प्रसार के लिए तत्वबोधिनी सभा की स्थापना इनमें से किसने किया था? देखिए तत्वबोधिनी जो सभा है इसकी स्थापना बताना है किसने किया था, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह नंबर का यहाँ पर जवाब हमारे बीच आ गया है। हाँ, तत्वबोधिनी सभा की जो स्थापना कब हुई थी, एक बार ये भी प्रश्न पूछा गया था। अगर हम इसकी स्थापना की बात करेंगे, स्थापना जो आपकी हुई थी अठारह सौ उनतालीस में हुई थी। अठारह सौ उनतालीस में इसकी स्थापना हुई थी। तत्वबोधिनी जो पत्रिका है इसका जो प्रकाशन है, प्रकाशन आपका देवेंद्र नाथ टैगोर जी ने किया था। कब किया था? अठारह सौ तैंतालीस में।
अठारह में जो आपकी तत्वबोधिनी पत्रिका का प्रकाशन किया था। अब प्रश्न एक ये भी पूछ सकते हैं कि तत्वबोधिनी जो आपकी पत्रिका है, इसका प्रकाशन किसने किया था? देवेंद्रनाथ टैगोर जी ने किया था। कब किया था? अठारह में किया था। स्थापना किसने किया था? स्थापना की बात करेंगे तो देवेंद्रनाथ टैगोर जी ही लगाएँगे, है ना। इस तरीके से दो प्रश्न आपके बन सकते हैं। अगला प्रश्न बताइए, विनय और सुत्त पिटक इनमें से किसकी शिक्षाओं के संकलन है? देखिए विनय और सुत्त पिटक जो है ना, ये आपके गौतम बुद्ध, आपका ऑप्शन सही होगा, यहाँ पर डी नंबर सही होगा। जिनका भी डी आ रहा है ना, बारह नंबर का बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। अगला प्रश्न बताइए, किस संवैधानिक संशोधन को मिनी संविधान के नाम से जाना जाता है? अब देखिए मिनी संविधान जो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन है, कौन सा संविधान संशोधन, ये प्रश्न जो है बहुत बार पेपर में पूछा गया है। और यहाँ पर एक बार यह भी पूछा गया था, हालाँकि प्रश्न में इन्होंने मेंशन भी कर दिया है कि जिसके तहत स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशें लागू की गई थी। तो ये भी पूछा जाता है कि मिनी जो संविधान है उसमें कौन समिति लागू हुई थी सिफारिश? स्वर्ण सिंह समिति। हालाँकि इसमें यहाँ पर लिखा ही हुआ है, बस आपको संविधान संशोधन बताइए। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, बिल्कुल सही है, उन्नीस सौ छिहत्तर है ना। चवालीसवां आपका उन्नीस सौ अठहत्तर है आपका, इसमें संपत्ति का जो अधिकार है आपका यहाँ पर हटाया गया था इसी संशोधन के द्वारा। अगला प्रश्न बताइए, दिल्ली सल्तनत का सबसे बड़ा विस्तार किसके शासनकाल में देखा गया था? तो देखिए यहाँ पर अगर हम दिल्ली सल्तनत का सबसे बड़ा अगर विस्तार की बात करेंगे तो ये, ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर आपके यहाँ पर ए नंबर सही है, अलाउद्दीन खिलजी नहीं, आपका ए नंबर सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी, यहाँ पर लिखा हुआ है कौन सी कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है? देखिए कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है, यहाँ पर आपको बताना है। यहाँ पे राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा, कौन सी नहीं है? देखिए अगर हम बात करेंगे इस प्रश्न में घाट प्रभा तो है, ये तो है कंफर्म है, है ना, मूसी भी आपकी है, तुंगभद्रा भी, ये तीनों नदियाँ कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ हैं। तो यहाँ पे आंसर होना चाहिए आपका मंजीरा। मंजीरा जो है आपकी ये सहायक नदी नहीं है कृष्णा नदी की, तो फिर किस नदी की है? आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि मंजीरा जो नदी है फिर किस नदी की सहायक नदी है। अगर आपका जवाब गोदावरी नदी है तो समझ जाइए कि बिल्कुल सही जवाब है, है ना, गोदावरी नदी की सहायक नदी है, याद रखिएगा गोदावरी नदी। आगे हम बढ़ते हैं। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से यहाँ पर एक स्थान है लिखा हुआ है के प्रति जवाबदेह होती है, किसके प्रति होती है मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से? तो ये आपका लोकसभा के प्रति है ना, लोकसभा। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से किस पौधे को ग्रीन गोल्ड कहा गया है? इनमें से किस पौधे को ग्रीन गोल्ड कहा गया है बताइए, कौन से पौधे को ग्रीन गोल्ड कहा जाता है? तो ये आपका हो जाएगा बाँस। ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या होगा, बी नंबर होगा। देखिए बाँस के पौधे को ग्रीन गोल्ड कहा गया है। भारत जो है चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा बाँस उत्पादक नंबर पे, पहले नंबर में तो आपको चीन है, दूसरे नंबर पे भारत का नंबर है। और विश्व बाँस दिवस जो आपका है ना 18 सितंबर को मनाया जाता है। अगर हम बात करते हैं विश्व बाँस दिवस, आप, आप सोच रहे होंगे क्या विश्व बाँस दिवस भी मनाया जाता है? बिल्कुल मनाया जाता है। तो बाँस को विशेष ध्यान में रख के 18 सितंबर को मनाया जाता है विश्व बाँस दिवस। अगला प्रश्न बताइए, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? राजाजी कई बार करा चुके हैं, ये आपका है उत्तराखंड, उत्तराखंड राज्य में आपका है, सी नंबर सही होगा। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से किसे भारतीय संविधान की आत्मा के रूप में वर्णित किया गया है? चलिए बिल्कुल सही जवाब है 19 नंबर का, जल्दी सभी लोग कमेंट करिए। इनमें से किसे भारतीय संविधान की आत्मा के रूप में वर्णित किया गया है? तो यहाँ पर आपका है देखिए आत्मा के रूप में आर्टिकल नंबर 32 है। अब 32 किसमें आएगा? 12 से 35 में आएगा। 12 से 35 क्या है? मौलिक अधिकार है। मौलिक अधिकार कौन से भाग में बताया गया है? भाग नंबर आपका 3 में बताया गया है, भाग नंबर 3 में बताया गया है मौलिक अधिकार, ठीक है ना। आपके 12 से 35 अनुच्छेद है आपके, अमेरिका से लिया गया है मौलिक अधिकार। अगला प्रश्न बताइए, मैंग्रोव वन कहाँ पर पाए जाते हैं? मैंग्रोव वन की अगर हम बात करेंगे तो ये आपके जो पाए जाते हैं, ऑप्शन आपके दिए गए हैं थार मरुस्थली, विंध्य पर्वती। तो यहाँ पर जो जवाब आपका होगा, यहाँ पर होगा ज्वार भाटे से प्रभावित तटों में। जहाँ ज्वार भाटे आप देखे होंगे, समुद्र का जो पानी होता है ऊपर नीचे आना है ना, ज्वार नीचे, तो यही आपका होता है। इसी से जो तट होते हैं ना, वहीं पर आपके मैंग्रोव वन देखने को मिलेंगे। अगला प्रश्न बताइए, हैदर अली का कहाँ का शासक था? देखिए हैदर अली बताइए कहाँ का शासक था? 21 नंबर। हाँ बात बिल्कुल सही है, 21 नंबर बता रहे हैं मैसूर, है ना। हैदर अली सभी को पता होना चाहिए प्रश्न है, मैसूर बिल्कुल सही है। भारतीय संविधान का इनमें से कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण से संबंधित है, है ना। ये भी देखिए आपके मौलिक अधिकार पे ही आएंगे 12 से 35 में। तो यहाँ पर बताना है आपको अनुच्छेद अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण से संबंधित है। तो यहाँ पर आपका क्या होगा? हाँ आर्टिकल नंबर 29 बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। आर्टिकल नंबर 29 आपका बिल्कुल सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए आर्टिकल नंबर जो 30 आपका है ना, ये भी पूछा जाता है। आर्टिकल नंबर 30 में बताया गया है शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का अधिकार देता है अल्पसंख्यकों को, याद रखिएगा। मतलब शिक्षा संस्थान भी बना स्थापना कर सकते हैं, प्रशासन करने का, ये सब आपका आर्टिकल 30 में। लेकिन यहाँ पर जब पूछेंगे हितों के संरक्षण से तो आपको 29 लगा के आना है। अगला प्रश्न बताइए, शिक्षित बेरोजगार युवाओं के लिए स्वरोजगार के अवसरों का सृजन करने के लिए प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री रोजगार योजना जो है किस वर्ष आपकी लागू किया गया था? तो ये जो योजना आपकी लागू की गई थी उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में लागू की गई थी, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर सही होगा। चलिए अगला प्रश्न बताइए। हाँ ये भी देखिए अभी हाल ही में प्रश्न पूछा गया था, संगाई जो आपका पर्व है, त्योहार है, ये भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। और ये जो संगाई त्योहार है कहाँ पर मनाया जाता है? संगाई एक हिरण वहां का है, है ना, उस राज्य का, उसी के नाम पे त्यौहार रखा गया है। और ये जो संगाई त्यौहार है सन 2010 से स्टार्ट हुआ था, है ना, 2010 से मनाया जा रहा है। संगाई हिरण के नाम पे रखा गया है। संगाई हिरण उस राज्य का क्या है? राजकीय पशु है। संगा, संगाई जो हिरण है ना, उस राज्य का राजकीय पशु है। अब बताइए यहाँ पर क्या होगा?
मणिपुर। हाँ बिल्कुल सही है, मणिपुर होगा। ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा जल डमरू मध्य आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ता है? कौन सा जल डमरू मध्य आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ने का काम करता है? तो ये आपका है, यहाँ पर आपका होगा बेरिंग, बेरिंग जल डमरू मध्य। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी आपका सही होगा। जिनका भी जी डी नंबर आ रहा है ना, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। अगला प्रश्न बताइए, युवा बंगाल आंदोलन किसने शुरू किया था? यहाँ पर आपको बताना है। एक आंदोलन आपका चलाया गया था, उसका नाम रखा था युवा बंगाल आंदोलन, है ना। ये किसने शुरू किया था? तो ये किया था आपका Henry Vivian Derozio. Option number D बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। शिक्षा को भारतीय संविधान में किस सूची के अंतर्गत रखा गया है? यहाँ पर देखिए आपको कमेंट करना है, 27 नंबर का जवाब यहाँ पर क्या होगा? जो शिक्षा है, शिक्षा जानते हैं कि शिक्षा के बिना कोई चीज संभव नहीं है, शिक्षा बहुत ही जरूरी है आज के टाइम पे। और ये भारतीय संविधान में किस सूची के अंतर्गत रखा गया है? तो ये रखा गया है आपका समवर्ती सूची में। समवर्ती सूची में रखा गया, याद रखिएगा तीन सूचियां आपने पढ़े होंगे, संघ, राज्य और समवर्ती। समवर्ती सूची में केंद्र राज्य दोनों कानून बना सकती है, संघ सूची में केवल केंद्र और राज्य सूची में केवल राज्य। अगला प्रश्न बताइए, सुभाष चंद्र बोस को पहली बार किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष आपका चुना गया था? तो देखिए यहाँ पर आपका जो अध्यक्ष चुना गया था उसमें आपका ये बावनवा कौन सा अधिवेशन था? आपका बावनवा कांग्रेस अधिवेशन था, हरिपुरा यानी गुजरात में हुआ था, उसी समय चुने गए थे ये उन्नीस सौ अड़तीस। आंसर आपका यहाँ पर बी नंबर होगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब है। देखिए इसी तरीके की तैयारी होनी चाहिए। जैसे आप लोग जवाब आ रहे हैं हरिपुरा बिल्कुल सही जवाब है, और जब कोई चीज़ को अच्छे से पढ़ेंगे तो आंसर भी सही आएगा। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय अभिनेत्री इनमें से कौन सी थी? पहली अभिनेत्री की बात हो रही है, अंतर्राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा बताइए। चलिए यहाँ पर जवाब आ गया, बताया जा रहा है ए नंबर, सुचित्रा सेन, बिल्कुल सही जवाब है। हाँ बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ तिरसठ में इन्हें सम्मानित भी किया गया था, इन्हें कई सारे पुरस्कार भी मिल चुके हैं। अगला प्रश्न बताइए, स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत भारत में यहाँ पर किसके दौरान हुई थी? ये बहुत बार प्रश्न पूछा गया है, स्वदेशी आंदोलन। तो ये आपका जो शुरुआत किया गया था ये किया गया था आपका बंग भंग विरोधी आंदोलन। कौन सा आंदोलन था याद रखिएगा, बंग भंग। हाँ बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न बताइए, भारत के उपराष्ट्रपति को किसके द्वारा निर्वाचित किया जाता है? देखिए यहाँ पर आपका प्रश्न जो है पॉलिटी से है। भारत के जो उपराष्ट्रपति हैं इसको मतलब किसके द्वारा निर्वाचित किया जाता है? इकतीस नंबर। तो यहाँ पर आपका जवाब बताइए क्या होगा? हाँ बिल्कुल सही है, संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के द्वारा, बिल्कुल सही जवाब है। 2011, 2011 की जनगणना के अनुसार बताइए भारत का तीसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? है ना, तीसरा पूछा गया है। पहले नंबर पे तो आप बात करेंगे जनसंख्या के मामले में तो यूपी है, उत्तर प्रदेश है।
दूसरे नंबर पे आपका कौन सा है? महाराष्ट्र है, है ना, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र है। यहाँ पर तीसरे नंबर की बात हो रही है, तीसरे नंबर पे जवाब हमारे बीच आ गया है, कह रहे हैं बिहार, बिल्कुल सही है, है ना, बिहार होगा, बिल्कुल सही है। कुछ लोग पश्चिम बंगाल मार रहे हैं, पश्चिम बंगाल कैसे हो जाएगा? क्यों भाई, पश्चिम बंगाल कौन हिसाब से हो जाएगा, है ना। यहाँ पर ऑप्शन आपका क्या होगा, बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी मगध साम्राज्य की राजधानी थी? तैंतीस नंबर बताइए, कौन सी मगध साम्राज्य की राजधानी थी? तो ये आपकी राजगीर है ना, ये भी प्रश्न पूछा गया एग्जामों में कई बार। अगला प्रश्न बताइए, वह एकमात्र भारतीय राज्य कौन सा है जिसकी सीमा सिक्किम राज्य से जुड़ी हुई है? सिक्किम राज्य से जुड़ी हुई है, यहाँ पर बताइए। देखिए सिक्किम राज्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करेंगे, भूटान, नेपाल और चीन के साथ साझा करता है, है ना। कौन से देश है आपके? भूटान, नेपाल और चीन, ये तो ठीक है। हाँ, यहाँ पर आपका देखिए असम बता रहे हैं, असम वाले ध्यान दीजिए, असम कैसे हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर होगा, ए नंबर नहीं, एक सेकेंड, यहाँ पर पश्चिम बंगाल है, असम कहाँ से हो गया? असम नहीं है आपका, ठीक है ना, यहाँ पर पश्चिम बंगाल है, ऑप्शन नंबर डी होगा। जिनका भी चौंतीस नंबर का डी नंबर आ रहा है, बिल्कुल सही जवाब है। सिक्किम को 1975 में, इसके बारे में बहुत कुछ जानकारी आपको होगी, 1975 में छत्तीसवां संविधान संशोधन के द्वारा यह बाईसवां राज्य आपका बना था, बाईसवां बना था आपका 1975 ईस्वी में। कौन संविधान संशोधन किया गया था? छत्तीसवां। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से किसका संबंध केंद्र राज्य संबंधों से था? किसका संबंध केंद्र राज्यों संबंधित था? तो आपका आंसर होगा यहाँ पर सरकारिया आयोग। कौन सा था? सरकारिया आयोग था। यह भी प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। अगला प्रश्न बताइए, उस नदी का नाम बताइए, उस नदी का नाम बताइए जिस पर इंदिरा सागर बांध बना हुआ है। इंदिरा सागर अगर हम बांध की बात करते हैं, है ना, चलिए एक देखिए इसमें एक चीज बता दे रहे हैं, जो ठक्कर आयोग है ना, ये ठक्कर आयोग, इससे एक बार प्रश्न पूछा गया था। तो ठक्कर आयोग की जो स्थापना है उन्नीस सौ चौरासी में किया गया था और इंदिरा गांधी जो प्रधानमंत्री थी उनकी हत्या की जांच के लिए गठित की गई थी ठक्कर आयोग। तो इसको भी याद रखिएगा, ठक्कर आयोग से एक बार प्रश्न पूछा गया था। चलो आगे बढ़ते हैं, उस नदी का नाम बताइए जिस पर इंदिरा सागर बांध बना हुआ है, तो वो आपका है नर्मदा नदी। कौन सी है? नर्मदा। नर्मदा ताप्ती पश्चिम की ओर नदियां बहती है, है ना। अगला प्रश्न बताइए, भारत में, हाँ, भारत में वंदे मातरम नामक पत्रिका की जो संस्थापना है ये किसने किया था? है ना, भारत में वंदे मातरम नामक जो पत्रिका की स्थापना है, संस्थापना किसने किया था? विपिन चंद्र पाल ने किया था। ऑप्शन नंबर डी होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। अगला प्रश्न बताइए, पाल साम्राज्य भारत के किस हिस्से से संबंधित है? देखिए एक साम्राज्य चलते थे, उसमें एक पाल साम्राज्य भी बहुत अपने आप में महत्वपूर्ण था। और पूछा गया भारत के किस हिस्से से संबंधित है, तो पाल जो साम्राज्य आपका जो फैला हुआ था किस हिस्से में, तो ये आपका था पूर्वी, है ना, पूर्वी हिस्से में था ज्यादा। तो पूछा गया किससे संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर आपको बी नंबर लगा के आना है।
पूर्वी हिस्से में आपका मान लीजिए बंगाल और बिहार, है ना, स्पेशली हम बंगाल और बिहार की बात कर रहे हैं, पूर्वी हिस्से में था। उसी समय यहाँ पर बहुत ही मतलब हिस्से में मतलब फैला हुआ था। और पाल वंश की स्थापना, इसके एक बार इस प्रश्न पूछा गया था, पाल वंश की स्थापना किसने किया था? अगर स्थापना की बात करेंगे पाल वंश की तो कमेंट में आप बता दीजिए सभी लोग क्या किसने किया था। नहीं पता तो हम बता दे रहे हैं, गोपाल ने किया था। किसने किया था? गोपाल। तो पाल वंश की स्थापना किसने किया था? गोपाल ने किया था। ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न बताइए, पाल वंश का पहला शासक कौन था? है ना, अब देखिए स्थापना जब की बात हमने बताई दिया है तो शासक भी पहला यही होंगे, गोपाल, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न बताइए, लिंगराज मंदिर कहाँ पर अवस्थित है? लिंगराज एक मंदिर है, कहाँ पर अवस्थित है? है ना, उड़ीसा आप जा सकते हैं, वहां पर देख सकते हैं, उड़ीसा में ही है। उड़ीसा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर है। अगला प्रश्न है आपके सामने, अमीर खुसरो का जन्म स्थान बताइए। अमीर खुसरो का जो जन्म हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? यहाँ पर आपको जवाब देना है। तो इनका जो जन्म हुआ था कासगंज में हुआ था। कहाँ पे? कासगंज में, ऑप्शन नंबर बी सही है। जलालुद्दीन मोहम्मद किस नाम से प्रसिद्ध हैं? बयालीस नंबर का देखिए कमेंट करना है। जलालुद्दीन जो मोहम्मद है ये किस नाम से प्रसिद्ध है? तो यहाँ पर आपका जवाब अगर आ रहा है अकबर, तो बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। बयालीस नंबर का यहाँ पर बी होगा। हाँ हाँ बिल्कुल सही है, जिनका भी बी आ रहा है ना बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। अगला प्रश्न बताइए, भारत में जहांगीर का शासनकाल क्या था? देखिए जहांगीर का शासनकाल था, है ना, जहांगीर के बारे में आपने पढ़ा होगा, जो सिखों के आपके कौन से गुरु थे? पांचवें गुरु थे अर्जुन देव, है ना, उनको फांसी पे चढ़ा दिया था, मृत्युदंड दे दिया था जहांगीर के शासनकाल में। और गुरु तेग बहादुर जो थे आपके नौवें सिख गुरु थे, औरंगजेब ने उनको मरवा दिया था। तो यहाँ पर जहांगीर का शासनकाल पूछा गया है, तो यहाँ पर आपका 1605 से लेकर 1627 के बीच में था। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए नंबर बिल्कुल सही आंसर आपका यहाँ पर होगा। अकबर ने दीन आ इलाही किस वर्ष में प्रारंभ किया था? दीन आ इलाही, ठीक है ना, यहाँ पर बताइए। तो यहाँ पर आपका जवाब होगा पंद्रह सौ बयासी, डेट याद रखिएगा, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट प्रश्न है, सिपाही विद्रोह किस वर्ष हुआ था? देखिए सिपाही विद्रोह, सिपाही विद्रोह यानी इसे हम कह सकते हैं अठारह सत्तावन के विद्रोह को ही सिपाही विद्रोह या सैनिक विद्रोह, या हम कह सकते हैं प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम, है ना। तो यही एक, एक सशस्त्र विद्रोह था और इस विद्रोह का तात्कालिक कारण यही था, चर्बीयुक्त कारतूस, चर्बीयुक्त कारतूस था। ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला प्रश्न बताइए, भूटान का राष्ट्रीय खेल क्या? अभी रिसेंटली एग्जाम का प्रश्न पूछा हुआ है, भूटान जो देश है उसका राष्ट्रीय खेल यहाँ पर क्या होगा, कमेंट करना है। चलिए यहाँ पर देखिए छियालीस नंबर का कमेंट हमारे बीच आ गया है। चलिए सभी लोग कमेंट करिए, छियालीस नंबर का जवाब यहाँ पर क्या होगा? भूटान का राष्ट्रीय खेल बताया जा रहा तीरंदाजी, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल बताइए कौन सा है?
बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल यहाँ पर कबड्डी बताया जा रहा है, जो कि बिल्कुल सही आंसर दिया गया है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल सही आंसर आपका है। अगला प्रश्न बताइए, धनराज पिल्लै का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? धनराज पिल्लै का आपने नाम सुना होगा और आपको बताना है ये किस खेल से संबंधित है, कौन सा खेल से? बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सी हॉकी, बिल्कुल सही है। हॉकी के जादूगर किसे कहते हैं? मेजर ध्यानचंद को। चलिए अगला प्रश्न बताइए, निम्न में से कौन सा रोग दूषित जल पीने से होता है? निम्नलिखित में से कौन सा रोग दूषित जल पीने से होता है? अगर आप दूषित जल पिएंगे तो ये रोग आपका कंफर्म हो जाता है और ये रोग आपका है हैजा, ऑप्शन नंबर ए। हाँ, मेजर ध्यानचंद बिल्कुल सही है। खेल दिवस भी मनाया जाता है, खेल दिवस उन्हीं के जन्म तिथि पे मनाया जाता है। अब बताइए खेल दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय भारत की नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति घोषणा किस वर्ष की गई? भारत की नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति घोषणा किस वर्ष की गई? अब आप ऑप्शन देख रहे होंगे, ऑप्शन में आप लोग सोच रहे होंगे कि यहाँ पर तो ऑप्शन जो 2020 में अभी चल रहा है रिसेंटली, वो तो ऑप्शन ही नहीं दिया गया है, है ना। काफ़ी लोग यही सोच रहे होंगे। तो अब कौन से टिक करके आए, क्योंकि एग्जाम में ऐसा तो ऑप्शन नहीं दिया गया है। 2020 जो अभी करंट में आपकी शिक्षा नीति चल रही है करंट में, है ना, वो तो ऑप्शन नहीं है। तो पहली देखिए, अब इसमें आप क्या करेंगे, अब आपके ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देना है। पहली उन्नीस सौ अड़सठ में आई, इसके बाद जो अपडेट हुआ था वो दूसरी थी, है ना, तीसरी आपकी 2020 है। तो अब ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो यही लगाएंगे ना, क्योंकि पहली तो उन्नीस सौ अड़सठ में आई थी, उसके बाद फिर दोबारा आई उन्नीस सौ छियासी में नई, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग बी तो मारेंगे ना। अगर यहाँ पर 2020 दिया होता तो फिर इसको लगा के आते, तो ऑप्शन नंबर आपको बी लगा के आना, ठीक है ना। इस समय करंट में तीसरी चल रही है, तो यहाँ पर इस तरीके से बी नंबर आपका सही हो जाएगा।